Hello Merchant Navy cadets, welcome back to sponsorship booster interview series. तो आज की जो लेक्चर्स होने वाली है Fleming Left hand rules पे होगी। Sometimes this is sometime asked questions in different different sponsorships interview and exams like Anglo Eastern TMI SAT exams and interview में आप जाओगे तो इस तरह के क्वेश्चंस मिलेंगे। AMET की Maersk sponsorship के इंटरव्यू में ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फ्लीट मैनेजमेंट, स्कॉर्पियो, सिनर्जी। तो ये कंपनीज के इंटरव्यू में इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। Fleming Left hand rule, अगर आप डेक की sponsorship के लिए जा रहे हो या इंजन की AMET की Maersk sponsorship के लिए जा रहे हो, ठीक है, जो में आप डायरेक्टली फॉर्म भर सकते हो, आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी Maersk sponsorship exams and interview के लिए, अगर आप मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल करते हो तो। तो इस तरह के इंटरव्यू में ये क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, Fleming left hand rule. So what is Fleming left hand rule basically called? तो यहाँ पर मैंने आपको एज यूजुअल राइटिंग में भी आपको यहाँ पर मटेरियल प्रोवाइड की गई है। Fleming Left hand rule, इसको शॉर्टकट में आप लिख सकते हो, shortcut F L H R, Fleming left hand rule, clear. ये शॉर्टकट में आप ये लिख सकते हो F L H R, clear. Fleming left hand rule is used to find out the direction of force acting on the current carrying conductor placed in a magnetic field. कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर अगर मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस्ड है, लाइकवाइज यहां पर आप देख सकते हो this is current carrying conductor, जो व्हाइट कलर से आपको शो की गई है, व्हाइट कलर से जो आपको शो की गई है this is current carrying conductor, और ये जो एरो आपको शो की गई है that is current, and यहां पर जो एरो शो की गई है that is current, ये करंट की डायरेक्शन है। तो करंट कैरिंग कंडक्टर है। अब ये जो सर्कल्स एंड डॉट्स हैं एंड सर्कल जो क्रॉस है ये है मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड के विदिन एक कंडक्टर प्लेस्ड है एंड वो कंडक्टर करंट कैरिंग कंडक्टर है। तो इस सिचुएशंस में अगर आपको फोर्स फाइंड करनी है तो यहां पर हम यूज करेंगे Fleming Left hand rule, ठीक है। मैं आता हूं, मैं सब चीजें बताऊंगा कैसे फाइंड करनी है एंड ऑल एवरीथिंग मैं आपको बताऊंगा। हो सकती है इंटरव्यू में आपको डायरेक्टली बोले कि with the help of your finger tell me the forces, ठीक है। करंट की डायरेक्शन दे देंगे एंड आपको पूछेंगे फोर्सेस क्या है, करंट एंड मैग्नेटिक फील्ड की आपको डायरेक्शन देंगे एंड आपको इंटरव्यू में फोर्सेस भी पूछी जा सकती है। यहाँ पर आपको best interview preparatory course provide की जा रही है। अब सी, अब वन मोर एडिशनल आपको इंफॉर्मेशन दे दूं, ये Fleming Left hand rule ये किस कंपोनेंट में यूज होती है? ऑलवेज रिमेंबर, ये यूज होती है आपकी मोटर में, <coughs> सॉरी, ये यूज होती है मोटर, अब आपने तो अभी शिप पे गए नहीं हो, ठीक है, अभी आप मोटर्स वगैरह रियल जो शिप की लार्ज मोटर होती है वो अभी आप देखे नहीं हो, बट स्टिल अब आप ट्वेल्थ पास आउट हो या ट्वेल्थ में हो तो एटलीस्ट आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि घरों में भी मोटर्स होते हैं, ठीक है। एक मोटर होती है और एक जनरेटर होती है। मोटर की क्या काम होती है बच्चों? मोटर में हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी सप्लाई करते हैं। फिर वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी किस में कन्वर्ट होता है, मैकेनिकल एनर्जी में। अब वो मैकेनिकल एनर्जी यूटिलाइज होता है वेरियस पर्पजेस के लिए, ठीक है, तो उसे मोटर कहते हैं। जनरेटर क्या होता है, आपके घर में लाइट चली जाती है, कुछ फंक्शंस होते हैं तो जनरेटर्स आते हैं, ठीक है। जनरेटर्स में क्या होता है, हम मैकेनिकल एनर्जी देते हैं और उससे हमें इलेक्ट्रिकल एनर्जी प्रोवाइड की जाती है, आउटपुट में इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिलती है, इससे bulb, light and everything glow होता है, ठीक है। शिप पे भी बच्चों जनरेटर्स होते हैं, उस जनरेटर को हम कहते हैं ब्रशलेस अल्टरनेटर। क्या कहते हैं? ब्रशलेस अल्टरनेटर, ठीक है। ये थिंग्स आपको बाद में समझ में आएगी, अगर आप में से कुछ अगर इंजीनियरिंग करोगे तो बहुत डिटेल पढ़ोगे, और आप डेक ऑफिसर्स में जाओगे, डीएनएस वगैरह में जाओगे तो वेरी बेसिक्स तो आपको पढ़ना ही है, ठीक है। तो Fleming Left hand rule में ये मोटर के लिए एप्लीकेबल होती है, जनरेटर के लिए एप्लीकेबल नहीं होती है। मोटर की फोर्स की डायरेक्शन अगर फाइंड करनी है, ठीक है, वहां पर हम Fleming left hand rule use करेंगे, बट जनरेटर के लिए होता है फ्लेमिंग राइट हैंड रूल। तो यहां पर आपको कैसे याद रखनी है, एक मैं जस्ट आपको ट्रिक बता दे रहा हूं, सिंपल है। Fleming Left hand rule, एक आर आ रही है, वन आर, ठीक है, यहां पर कितनी आर आ रही है, वन आर, ठीक है। एम ओ टी ओ आर, यहां पर कितनी आर आ रही है, वन आर. तो Fleming Left hand rule में वन आर आ रही है, मोटर में वन आर आ रही है, तो Fleming hand, Fleming left hand rule किसमें यूज होगी, मोटर में। अब देखो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ठीक है, फ्लेमिंग राइट हैंड रूल ये होगी जनरेटर में, ठीक है, जनरेटर में बच्चों। तब यहां पर देखो फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, तो यहां पर आर, अब देखो, ठीक है, आर देखेंगे बच्चों, तो एक आर दो आर, तो यहां पर कितनी आर आ रही है, टू आर आ रही है। G E N E R A T O R, तो टू आर आ रही है, तो two R two R common है, तो इसलिए Fleming right hand rule generator में यूज होगी बच्चों, and Fleming left hand rule motor में यूज होगी बच्चों। अगर एक डेक एस्पिरेंट को मींस, मींस अगर आप डीएनएस की sponsorship लेने जा रहे हो और इनकेस आपको इंटरव्यूअर ने ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया और आप बता दिए इसकी application Fleming left hand rule motor में यूज होती है, Fleming right hand rule generator में यूज होती है, मार्क my word एक बहुत बड़ी इंप्रेशन आएगी, ये आपकी सिलेक्शन पॉइंट भी हो सकती है। क्लियर? तो Fleming Left hand rule आज हम पढ़ रहे हैं, तो Fleming Left hand rule में हम क्या करते हैं, अगर कोई भी करंट कैरिंग कंडक्टर है, अगर वो मैग्नेटिक फील्ड के विद इन सराउंडिंग में प्लेस्ड है, तो उस करंट कैरिंग कंडक्टर की जो फोर्सेस होगी वो हम फाइंड कर सकते हैं। चलो फिर से हम इमेज में आते हैं। अब हम बात करेंगे Fleming Left hand rule. तो Fleming Left hand rule में ये थ्री फिंगर्स काम में आएंगे आपके। तो ये जो थंब जो होगा, ठीक है, थंब जो होगा ये होगी डायरेक्शन ऑफ फोर्स, ठीक है, ये थंब जो होगी ये डायरेक्शन ऑफ फोर्स बताएगी, ठीक है। चलो अब ये फोर फिंगर जो होगी, ठीक है, ये जो फोर फिंगर होगी, ये फिंगर, ये मैग्नेटिक फील्ड बताएगी, दिस फिंगर। आप भी मेरे साथ ऐसे करते जाओ जैसे मैं कर रहा हूं। ये क्या बताएगी? फोर्स बताएगी थंब। फोर फिंगर क्या बता रही है? Magnetic field. मिडिल फिंगर क्या बताएगी आपको? Direction of current. Interview में कितनी बार sponsorship, DNS sponsorship interview में बहुत बार ये क्वेश्चंस पूछी गई है कैंडिडेट से, ओके शो मी और show me the direction of forces with the help of your finger. तो आपको वहां समझ नहीं आता है, तो एकदम अच्छे से याद कर लो। थंब क्या है बच्चों? थंब है force, direction of force. Fore finger क्या है बच्चों? मैग्नेटिक फील्ड है। दिस मिडिल फिंगर क्या है बच्चों? डायरेक्शन ऑफ करंट है। क्लियर? कोई डाउट? चलो अब हम आते हैं फाइंड करने। यहां तक इंटरव्यू में पूछी जा सकती है। अब मैं एडवांस लेवल आपको थोड़ा बता दे रहा हूं। इन केस वो आपको पेन एंड पेपर देते हैं एंड कुछ इस तरह से वो ड्रॉ करके देते हैं और आपको बोलते हैं चलो फाइंड करो, ठीक है, चलो फोर्स की डायरेक्शन फाइंड करो with the help of Fleming left hand rule. Right hand rule पे आज नहीं आए बच्चों, लेफ्ट हैंड रूल पे हम बात कर रहे हैं। देखो ये करंट है, तो ये कंडक्टर है, कंडक्टर की में करंट कैरिंग की डायरेक्शन आपको दी गई है, आई की डायरेक्शन है। अब आप देखो ये क्रॉस का मतलब क्या होता है, आपने ट्वेल्थ में पढ़ा भी होगा बच्चों। ये क्रॉस का मतलब क्या होता है? सिंपली मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, है ना, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो है इनवर्ड है, मींस अंदर की तरफ है, मींस अंदर की तरफ है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन, ठीक है, अंदर की तरफ है, अंदर। चलो अब यहां पर मुझे फोर्स फाइंड करनी है। अब फोर्स अपवर्ड हो गई है, डाउनवर्ड होगी, लेफ्टवर्ड होगी, राइटवर्ड होगी। एक अपवर्ड हो सकती है, डाउनवर्ड हो सकती है, लेफ्टवर्ड हो सकती है, राइटवर्ड हो सकती है। अब हम यहां पर फोर्स फाइंड करेंगे, तो सिंपली अब हम क्या यूज करेंगे? Fleming Left hand rule बच्चों। तो जो मेरी थंब है, थंब क्या इंडिकेट करेगी आप मुझे बताओगे? थंब इंडिकेट करेगी डायरेक्शन ऑफ फोर्स जो मुझे फाइंड करनी है। गेटिंग और नोट? डायरेक्शन ऑफ फोर्स जो मुझे फाइंड करनी है, थंब बता रही है direction of force. This fore finger आपको बताएगी मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड क्या है? इनवर्ड है। And this one middle finger आपको बताएगी करंट। तो अब भाई आप मुझे बताओ, ठीक है, अब करंट, ये मिडिल फिंगर क्या बता रही है? करंट। तो करंट की डायरेक्शन ऐसी है या नहीं? ये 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 फिंगर देखो, भूल जाओ, ये दोनों को भूल जाओ, लिमिट ऐसे मैं करता हूं, ठीक है, ये ये फिंगर बस देखो, ठीक है, ये फिंगर देखो, तो ये फिंगर की आप डायरेक्शन बस देखो, ठीक है, ये कुछ ऐसी डायरेक्शन, ये करंट की डायरेक्शन है, क्लियर? ठीक है, कंसंट्रेशन इस पे करो, ठीक है, फिंगर पे नहीं करनी है, ठीक है। अब देखो इसकी डायरेक्शन है, ये करंट की डायरेक्शन होगी। चलो अब देखो, अब ये इस, ये जो फिंगर थी ये क्या डिनोट कर रही थी? मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड है, तो मैं क्या करूंगा, इनवर्ड, इसको अंदर की तरफ ले जाऊंगा। आउटवर्ड रहता तो मैं इसको बाहर की तरफ ले आता, अभी इनवर्ड है। करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरह है, ये फिंगर डिनोट कर रही है करंट की डायरेक्शन इनवर्ड, ये ऑल 390 डिग्री पे है, राइट। अब करंट की डायरेक्ट, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन इनवर्ड है, करंट की डायरेक्शन कुछ इस तरह है। नाउ टेल मी फोर्स की डायरेक्शन। फोर्स की डायरेक्शन आप देखो, थंब की इंडिकेशन क्या है, टॉप पे, मींस अबव पे, तो फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी, कुछ इस तरह होगी। क्लियर, गेटिंग और नॉट क्लियर हो रहा है नहीं? फोर्स की डायरेक्शन अपवर्ड होगी, तो फोर्स की यहां पर डायरेक्शन क्या हो जाएगी बच्चों, अपवर्ड। चलो एक और एग्जांपल लेते हैं बच्चों। अगेन करंट कैरिंग कंडक्टर है, अब इस करंट कैरिंग कंडक्टर में करंट की डायरेक्शन आपको अपवर्ड शो की गई है। अब ना ये क्रॉस थी, ये क्रॉस थी, अब ये डोटेड है। तब डोटेड का मतलब क्या होता है बच्चों, सिंपली आप बोलोगे मैग्नेटिक फील्ड जो है आउटवर्ड है, ठीक है, मींस अब मैग्नेटिक फील्ड जो है आउटवर्ड है। इस केस में मैग्नेटिक फील्ड इनवर्ड थी, ठीक है, करंट की कुछ ऐसे डायरेक्शन थी, करंट डायरेक्शन ये है, मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ थी, इनवर्ड थी बच्चों, तो फोर्स की डायरेक्शन अपवर्ड होगी। क्लियर? चलो अब यहां पर आते हैं। अब यहां मैग्नेटिक फील्ड आपको इस तरह से करना है, मैग्नेटिक फील्ड आपकी आउटवर्ड है, मींस ये फिंगर तो आपकी आउटवर्ड होगी, क्लियर, आउटवर्ड होगी। चलो भाई, अब करंट की डायरेक्शन अपवर्ड है तो ये आउटवर्ड होगी और करंट की डायरेक्शन अपवर्ड है, मींस इसकी डायरेक्शन अपवर्ड होनी चाहिए और इसकी डायरेक्शन रिमेन सेम होनी चाहिए, आउटवर्ड होनी चाहिए। तो अब मैं अपनी ये फिंगर को कुछ इस तरह से कर दूंगा, क्लियर, कुछ इस तरह से कर दिया। अब देखो बच्चों, अब आप मुझे बताओ ये क्या है, मैग्नेटिक फील्ड है। अब आप देखो मैग्नेटिक फील्ड क्या है, this one is magnetic field. Magnetic field क्या है, आउटवर्ड है बच्चों। देखो क्रॉस मींस आउटवर्ड, तो देखो आउटवर्ड है मैग्नेटिक फील्ड। ये किसकी डायरेक्शन है बच्चों, करंट की डायरेक्शन है। करंट की डायरेक्शन क्या है बच्चों, अपवर्ड है। मैग्नेटिक फील्ड आउटवर्ड, करंट की डायरेक्शन अपवर्ड, फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी बच्चों, कुछ इस तरह होगी, देख लो कुछ इस तरह से होगी, ठीक है, कुछ इस तरीके से होगी फोर्स की डायरेक्शन। तो ये फोर्स की डायरेक्शन हो गई। क्लियर, कोई डाउट? सो इस तरीके से आप एक्सप्लेन कर सकते हो Fleming Left hand rule. और मार्क माय वर्ड, ये क्वेश्चन सिलेक्शन वाली क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि इन क्वेश्चंस की सही जवाब, प्रॉपर जवाब बहुत कम लोग दे पाते हैं। 80%, 60%, 50% तक लोग जवाब देंगे। लोगों को ये पता होगा, कैडेट्स को ये पता होता है ये थंब फोर्स है एंड ये दोनों में कंफ्यूज होंगे, ठीक है। या अगर आपको ये थिंग्स पता है तो, बट आपको अगर वो एक पेन एंड पेपर में ड्रॉ करके अगर वो देगा, कुछ इस तरह से सिचुएशन ड्रॉ करके दिया और बोलता है कि फोर्स फाइंड करो, वहां प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो वो प्रॉब्लम्स पे हम वर्क कर रहे हैं ताकि एक आपको best study materials, best tutorial lectures provide की जाए। ठीक है, चलो अब अच्छे से sponsorship इंटरव्यू एग्जाम्स की प्रिपरेशंस करो। Stay tune, stay connected, next lecture में फिर से मिलते हैं। Thank you.